नमस्कार, मैं प्रिया। आज है ग्यारह फरवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य स्वास्थ्य समिति Bihar ने निकाली रिक्तियां। स्टार्टअप कॉन्क्लेव में देश भर से जुटेंगे सात सौ युवा स्टार्टअप उद्यमी। Bihar के लाल का नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में हुआ दर्ज। Bihar के नौ जिलों में प्रखंड सह अंचल भवन बनाने की तैयारी। मुख्यमंत्री Nitish ने की सात निश्चय योजना का हाल जानने के लिए समीक्षा बैठक। अब चले बढ़ते हैं Bihar की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राज्य स्वास्थ्य समिति Bihar ने निकाली रिक्तियां। राज्य स्वास्थ्य समिति Bihar ने हाल ही में स्पेशलिस्ट डॉक्टर के कुल मिलाकर दो सौ सात पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए अनुशासन की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास चिकित्सा, चिकित्सक, ई एन टी सर्जन, नेत्र विज्ञान, त्वचा विज्ञान, मनस चिकित्सक, शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो प्रासंगिक विषय में एम डी या डी एन बी या एम एस की डिग्री होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार बाईस तक आधिकारिक वेबसाइट W W W dot state health society Bihar dot O R G पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यू आर एल से जाकर ले सकते हैं। कानून व्यवस्था और शराबबंदी को लेकर CM Nitish ने कसी अधिकारियों की नकेल। बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish kumar ने पुलिस और प्रशासन के आला अफसरों को दो टूक नसीहत दी है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि अपराध रोकने और शराबबंदी में किसी प्रकार की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। विधि व्यवस्था सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। उन्होंने निर्देश दिया कि रात्रि गश्ती और पैदल गश्ती निरंतर करें और किसी प्रकार की लापरवाही इसमें ना हो, ये सुनिश्चित करें। वरीय पदाधिकारी भी इसकी अपने स्तर पर लगातार मॉनिटरिंग करें। मुख्यमंत्री ने एक अणे मार्ग स्थित लोक संवाद में विधि व्यवस्था और मद्य निषेध के क्रियान्वयन को लेकर उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की और अधिकारियों को कई दिशा निर्देश दिए हैं। सवा तीन घंटे से अधिक देर तक चली समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री ने राज्य स्तर के पदाधिकारी समेत प्रमंडलों और जिलों में तैनात अफसरों से भी हर बिंदु पर जानकारी ली। आज Bihari Birthday Special में हम बात करेंगे AcharyaRamlochanSharan की। AcharyaRamlochanSharan का जन्म आज ही के दिन ग्यारह फरवरी अठारह सौ नवासी को Muzaffarpur जिले में हुआ था। AcharyaRamlochanSharan एक Hindi साहित्यकार, व्याकरणविद और प्रकाशक थे। उन्होंने उन्नीस सौ पंद्रह में लहरी सराय से एक प्रकाशन उद्यम पुस्तक भंडार की स्थापना की और उन्नीस सौ उनतीस में अपना प्रकाशन कार्यालय patna में स्थानांतरित कर दिया। उन्होंने कई पत्रिकाओं की भी स्थापना की है, जिसमें बालक पत्रिका उन्नीस सौ छब्बीस से उन्नीस सौ छियासी, हिमालय उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ अड़तालीस और होनर हिंदू और Hindi और उर्दू दोनों में उन्नीस सौ उनचालीस में जारी की थी। Patna High Court में Primary School Head Master नियुक्ति मामले में हुई सुनवाई। Patna High Court में राज्य के राष्ट्रीय Primary स्कूल में Primary स्कूल मास्टर के पद पर भर्ती के लिए नियत निर्धारित शर्तों के मामले पर सुनवाई हुई। इस दौरान चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने सुनवाई करते हुए राज्य सरकार को फिर से चार सप्ताह की मोहलत हलफनामा दायर करने के लिए दिया है, जिसके बाद अब इस मामले पर सुनवाई 21 अप्रैल 2022 को की जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार कोर्ट ने याचिकाकर्ताओं को राज्य सरकार द्वारा दायर हलफनामा का जवाब देने के लिए दो सप्ताह की मोहलत दी है। पूर्व में कोर्ट ने याचिकाकर्ता एसोसिएशन के सदस्यों को शर्तों के साथ चयन, नियुक्ति और भर्ती में भाग लेने की अनुमति भी दी थी। Bihar में बनेंगे चार एक्सप्रेसवे। Bihar में जल्द ही चार एक्सप्रेसवे का निर्माण कार्य शुरू होने वाला है। एक साल पूरा होने पर बीते दिन पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने अपना लेखा जोखा पेश किया। इस दौरान उन्होंने बताया कि एक साल के दौरान patna समेत राज्य में सड़क पुल निर्माण की कई बड़ी योजनाओं को क्रियान्वित किया गया है। इसके साथ ही इस दौरान उन्होंने patna, कोलकाता समेत Bihar में भी चार एक्सप्रेसवे बनाने की बात कही है। इसके बन जाने से यकीनन Bihar के लोगों को काफी सहूलियत मिलेगी। पथ निर्माण मंत्री की माने तो डबल इंजन की सरकार का पूरा लाभ हमें मिला है और कई बड़ी योजनाओं को मूर्त रूप दिया गया है। केंद्र सरकार आगे भी Bihar की मदद करती रहेगी। Bihar में अगले 48 घंटे बारिश के लिहाज से बेहद ही अहम। Bihar के लोग ठंड के साथ साथ बारिश की मार का भी सामना कर रहे हैं, क्योंकि Bihar में बारिश को लेकर अलर्ट बीते कुछ दिनों से लगातार जारी किया जा रहा है। बुधवार और गुरुवार को तो कई जिलों में बारिश भी देखने को मिली। हालांकि चिंता की बात यह है कि Bihar वासियों को अभी बारिश से राहत मिलने की कोई उम्मीद बनती दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि Bihar में अगले 48 घंटे को लेकर के मौसम विभाग ने अपना अलर्ट जारी किया है, जिसके तहत मौसम विभाग की तरफ से जारी किए गए पूर्वानुमान के मुताबिक अगले 48 घंटे में राज्य के 24 जिलों में बारिश का सिस्टम एक्टिव होगा। इस दौरान गरज और आकाशीय बिजली का भी प्रभाव दिख सकता है। हिमालय की तराई से होकर गुजर रहे पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव के कारण ऐसा मौसम बन रहा है, जिसका प्रभाव आने वाले तीन से चार दिनों के तापमान पर भी दिखाई देने का अनुमान है। स्टार्टअप कॉन्क्लेव में देश भर से जुटेंगे 700 युवा स्टार्टअप उद्यमी। Bihar की राजधानी patna में आगामी 12 मार्च को स्टार्टअप कॉन्क्लेव का आयोजन होने वाला है। बता दें कि यह कॉन्क्लेव ज्ञान भवन में होना है। इसमें देश भर के 600 से 700 युवा शामिल होंगे। बता दें कि इसमें देश के साथ ही Bihar के स्टार्टअप की योजनाओं पर भी चर्चा होगी। इस कॉन्क्लेव का उद्घाटन Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा किया जाना है। Bihar में स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने Bihar इंडस्ट्री एसोसिएशन को तीन करोड़ रुपए स्टार्टअप योजना के तहत देने का निर्णय भी लिया है। इधर बीआईए के अध्यक्ष अरुण अग्रवाल ने बताया कि इस कंपटीशन के लिए एक दिसंबर 2021 से ऑनलाइन आवेदन लिया गया था, जिसमें पूर्वी के साथ ही पूरे देश से लगभग 800 आवेदन आए थे। साथ ही इसमें आवेदकों ने अपने बिजनेस आइडियाज भी दिए थे। Bihar के लाल का नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में हुआ दर्ज। रंग की दुनिया यानी कि चित्रकारी में Bihar की अपनी एक अलग ही पहचान है। यह पहचान madhubani पेंटिंग के माध्यम से मिली है। आज दुनिया में madhubani पेंटिंग चमक रही है। वहीं purnea शहर का नाम भी अब चित्रकला जगत में छा गया है। purnea के चर्चित चित्रकार राजीव राज उर्फ राजीव रंजन की painting Limca book of record में दर्ज की गई है। उनकी इस उपलब्धि पर परिवार ही नहीं बल्कि purnea के लोग भी काफी खुश हैं। अपनी कला को लेकर बोलते हुए राजीव ने बताया कि उन्होंने तीन और चार दिसंबर 2018 में पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी की विश्व की सबसे बड़ी 1406 स्क्वायर फीट की फोर विजन पेंटिंग महज इकतीस घंटे सत्रह मिनट में बनाई थी। इसे बनाकर उन्होंने विश्व रिकॉर्ड कायम किया था। इसके लिए पहले ही उनका नाम इंटरनेशनल बुक, एशिया बुक और इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज हो गया था। Bihar कांस्टेबल भर्ती एडमिट कार्ड हुआ जारी। Central selection board of constable police ने बीते दिन prohibition कांस्टेबल लिखित परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। जिन उम्मीदवारों को लिखित परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है वो सीएसबीसी की आधिकारिक वेबसाइट csbc.bih.nic.in पर जाकर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। Bihar Police कांस्टेबल परीक्षा में शामिल होने के लिए जारी एडमिट कार्ड डाउनलोड आप भी कर सकते हैं और उसके प्रिंटआउट के साथ एग्जाम सेंटर पर आप पहुंच सकते हैं। बाइक स्कूटी रखी है तो जरूर कर लीजिए ये काम। Bihar के सभी नागरिक जिनके पास भी बाइक या स्कूटी है उनके लिए अहम सूचना परिवहन विभाग की तरफ से साझा की गई है, क्योंकि आपकी लापरवाही अब बिल्कुल नहीं चलने वाली है। राज्य के परिवहन विभाग ने सड़क हादसों में हो रही मौतों को कम करने के लिए एक अभियान की शुरुआत कर दी है। इसमें खासकर दोपहिया पर बैठने वाली दोनों सवारी को हेलमेट पहनाना अनिवार्य करने की बात कही गई है। हालांकि ध्यान देने की बात यह है कि दोपहिया वाहन पर दो ही लोगों को बैठने की अनुमति होती है और दोनों को हेलमेट पहनने रहना अनिवार्य है। लेकिन छोटे शहरों में अक्सर पुलिस भी इस पर ध्यान नहीं देती, लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार परिवहन विभाग ने इस साल मार्च तक दोपहिया वाहन चालकों को शत प्रतिशत हेलमेट पहनाने का लक्ष्य तय किया है। Bihar में जल्द ही लगेगी चार इथेनॉल इकाइयां। Bihar में जल्द ही चार इथेनॉल इकाइयों को लगाने का काम होने वाला है। उद्योग विभाग के मंत्री शाहनवाज हुसैन की माने तो Bihar में जल्द ही सत्तासी नए उद्योग की स्थापना होने वाली है। वहीं उन्होंने ये भी जानकारी दी है कि साल भर में आए उनचालीस हजार करोड़ के निवेश प्रस्ताव आगे हैं। इसके साथ ही मंत्री शाहनवाज हुसैन ने साल भर के अंदर अड़तीस हजार नौ सौ छह करोड़ के निवेश प्रस्ताव मिलने का दावा किया है। उन्होंने कहा कि इस दौरान चार इथेनॉल इकाइयां समेत सत्तासी नए उद्योग के खुलने की पृष्ठभूमि तैयार हुई। केंद्र और राज्य सरकार दोनों का ही फोकस Bihar का औद्योगिकरण है और इसके लिए कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही है। शाहनवाज हुसैन ने कहा कि मुख्यमंत्री उद्यमी योजनाओं के तहत सोलह हजार नए लाभुकों का चयन कर लिया गया है और बहुत जल्द उद्यम शुरू करने की राशि उपलब्ध कराई जाएगी। Bihar में नीरा उत्पादन को लेकर सरकार ने तेज की कवायद। Bihar में नीरा उत्पादन को लेकर सरकार ने अब अपनी तैयारियों को तेज कर दिया है। इसको लेकर मुख्यमंत्री Nitish kumar ने सभी जिलाधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश भी जारी कर दिए हैं। इस दौरान उन्होंने कहा कि अपने अपने जिलों में नीरा संग्रह, नीरा की प्रोसेसिंग और नीरा की बिक्री पर तेजी से काम करें। साथ ही पूर्व में पारंपरिक रूप से जुड़े हुए ताड़ी व्यवसाय वाले परिवारों को चिन्हित करते हुए उन्हें नीरा उत्पादन हेतु प्रशिक्षण दें। उन्होंने कहा है कि नीरा से संबंधित व्यापक पैमाने पर प्रचार प्रसार कराएं। Bihar में कृषि उत्पादन बाजार समितियों का होगा कायाकल्प। जल्द ही Bihar में कृषि उत्पादन बाजार समितियों का कायाकल्प होने वाला है, यानी कि Bihar में बाजार समितियों के दिन फिर से लौटने वाले हैं, क्योंकि सरकार इनके विकास के लिए पूरी योजना लेकर आई है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार सरकार किसानों के साथ मत्स्य पालकों को विस्तृत बाजार उपलब्ध करवाने की तैयारी कर रही है। कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने बताया है कि इस काम पर लगभग सत्ताईस सौ करोड़ रुपए की लागत आने का अनुमान है, जिसके बाद ही अब कृषि विभाग द्वारा सभी चौवन कृषि उत्पादन बाजार समितियों का कायाकल्प कराने की योजना तैयार की गई है। सरकार फिर से बाजार समितियों में अनाज, फल, सब्जी और मछली आदि की बिक्री के लिए अलग अलग बाजार की व्यवस्था और स्टोरेज की सुविधा मुहैया कराएगी। Bihar के नौ जिलों में प्रखंड सह अंचल भवन बनाने की तैयारी। Bihar के नौ जिलों में प्रखंड सह अंचल भवन बनाने की तैयारी तेज कर दी गई है। इसके लिए भवन निर्माण के प्रस्ताव को स्वीकृति भी दे दी गई। साथ ही प्रस्ताव भवन निर्माण विभाग को भेज दिया गया है। हालांकि अब तक विभाग की तरफ से तकनीकी कारणों का हवाला देकर प्रस्ताव को मंजूरी तो नहीं मिली है, लेकिन उम्मीद है कि जल्द ही भवन निर्माण विभाग भी इस प्रस्ताव को मंजूर कर देगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि प्रस्ताव के मुताबिक नौ जिलों के प्रखंड सह अंचल भवन आवासीय होंगे। सबसे खास बात यह है कि वहां पर सरकारी कार्यालयों के साथ कर्मचारियों के आवास भी होंगे। खबरों की माने तो इस पर कुल ग्यारह भवनों के निर्माण पर करीब बीस दशमलव एक तीन करोड़ रुपए की लागत आएगी। Bihar में अब शराब की तस्करी पर लग सकता है ब्रेक। मद्य निषेध और उत्पाद विभाग ने शराब की खेप Bihar में पहुंचाने की तमन्ना रखने वाले तस्करों की अकल ठिकाने लगाने का प्रण ले लिया है। यही कारण है कि मद्य निषेध विभाग इसकी तैयारी कर रहा है, जिसके तहत अब हर मालवाहक वाहन को शराब टोही सुरंगों से होकर गुजरना होगा और प्रवेश उसके बाद ही मिलेगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि एक ट्रक स्कैनिंग टनल को स्थापित करने पर बीस करोड़ का खर्च आएगा। राहत की बात यह है कि इनके गुजरते ही ट्रक पर लदे सभी माल का फोटो वहां के मॉनिटर पर आ जाएगा। इससे उत्पाद विभाग के अधिकारियों के लिए शराब की खेप पकड़ना आसान हो जाएगा। Bihar Police मुख्यालय ने अधिकारियों के पद पर और ब्लॉक के पते पर डिस्प्ले लगाने का किया ऐलान। सरदार पटेल भवन स्थित Bihar Police मुख्यालय में अधिकारियों और उनके प्रभागों तक पहुंचने के लोगों को अब परेशानी ना हो, इसको लेकर के मुख्यालय के बाहर एक विस्तृत डिस्प्ले चार्ट लगाने का फैसला सुनाया गया है। चार्ट में ब्लॉकवार कार्यालय, अधिकारियों के पद, किस स्थल पर किनका कार्यालय है, इसकी जानकारी देनी होगी। साथ ही वहां तक पहुंचने के लिए सीढ़ी या लिफ्ट के बारे में भी जानकारी होगी। सरदार पटेल भवन स्थित पुलिस मुख्यालय में पुलिस मुख्यालय, गृह विभाग और आपदा प्रबंधन विभाग का कार्यालय चलता है। यहाँ आने वाले लोगों को दफ्तर में अधिकारियों के कार्यालय को खोजने में अक्सर परेशान होते देखा गया है, जिसके बाद ही यह निर्णय लिया गया है। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने की सात निश्चय योजना का हाल जानने के लिए समीक्षा बैठक। सात निश्चय योजना का हाल जानने के लिए बीते दिन CM Nitish ने समीक्षा बैठक बुलाई थी, जिसका आयोजन मुख्यमंत्री आवास क्षेत्र संकल्प सभागार में ही की गई थी। आयोजित इस बैठक में उन्होंने सोलर स्ट्रीट लाइट योजना की समीक्षा की। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बैठक में मुख्यमंत्री के साथ राज्य के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी और दूसरे अधिकारी भी मौजूद रहे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए विभागीय मंत्री अधिकारी भी समीक्षा बैठक से जुड़े। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री की समीक्षा बैठक में पंचायती राज विभाग के मंत्री सम्राट चौधरी और विभागीय अधिकारियों के अलावा ऊर्जा मंत्री विजेंद्र यादव भी जुड़े हुए थे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस बात की जानकारी ली गई कि आखिर ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना के मामले में Bihar में कितना काम हुआ है और कितना नहीं। साथ ही इस दौरान उन्होंने Bihar के गांव में पंद्रह अप्रैल से सोलर लाइट लगाने का आदेश भी जारी किया है।
सरकारी अस्पतालों में नहीं है डॉक्टर। Bihar के सरकारी अस्पतालों में इन दिनों डॉक्टर की कमी बताई जा रही है। एक तरफ जहां राज्य के अस्पतालों में डॉक्टरों की काफी कमी है, वहीं विशेषज्ञ डॉक्टर अस्पताल में सेवा देने को तैयार है, पर उनकी उनकी पोस्टिंग नहीं की जा रही है। राज्य में विभिन्न विषयों के करीब 500 पीजी डॉक्टर स्वास्थ्य विभाग द्वारा अपनी पोस्टिंग किए जाने का इंतजार कर रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग ने इन डॉक्टरों के पीजी की पढ़ाई का समय भी तीन महीने के लिए बढ़ाया था। स्वास्थ्य विभाग के नियमों के तहत पीजी डॉक्टरों की बॉन्ड आधारित अनिवार्य पोस्टिंग विभिन्न सरकारी अस्पतालों में की जानी है, जिसको लेकर अब तक कोई पहल नहीं की गई है। Munger को आज CM Nitish देंगे डबल गिफ्ट। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज Munger वासियों को बड़ी सौगात देने वाले हैं। मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री 11 फरवरी को Munger पहुंचेंगे। श्री कृष्ण सेतु के लोकार्पण के बाद वो लाला दरवाजा स्थित बने मंच से घोरघट पुल का भी शुभारंभ करेंगे। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री के साथ जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह सांसद, पथ निर्माण मंत्री सहित कई कैबिनेट मंत्री और जनप्रतिनिधि भी रहेंगे। उद्घाटन समारोह में कोरोना गाइडलाइन का पालन किया जाएगा। समारोह स्थल पर कुर्सियां दूरी बना करके लगाई गई हैं। आज का दिन जिले वासियों के लिए बहुत ही खास होने वाला है। वर्षों का सपना आज पूरा होने वाला है। राजद की राष्ट्रीय कार्यकारिणी का हुआ ऐलान, अक्टूबर में होगा राष्ट्रीय अधिवेशन। राजद की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक patna के होटल मौर्य में बीते दिन आयोजित की गई। इस बैठक में लालू यादव के छोटे बेटे और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के अलावा बड़ी बेटी मीसा भारती और बड़े बेटे तेज प्रताप यादव भी मौजूद थे। इस दौरान ऐलान किया गया कि पूरे Bihar में राजद छब्बीस फरवरी से सदस्यता अभियान चलाएगा और यह अभियान बीस जून दो हज़ार बाईस तक चलेगा। साथ ही ये भी कहा गया कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक अब अक्टूबर में होगी, जिसमें अगले राष्ट्रीय परिषद के कार्यक्रम का निर्धारण किया जाएगा। राजद के महासचिव अब्दुल बारी सिद्दीकी ने कहा कि पार्टी का राष्ट्रीय अधिवेशन एक अक्टूबर को राजद के नए अध्यक्ष का चुनाव होगा। इस दौरान उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद हमेशा स्वस्थ रहे ताकि गरीबों और जरूरतमंदों को न्याय मिलता रहे। वो दिन भी आएगा जब लालू यादव के आसपास सब कुछ घूमेगा। राजद की बैठक पर जदयू ने कसा तंज। बीते दिन राजद की तरफ से बुलाई गई राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक को लेकर जदयू ने तंज कसा है। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक को लेकर जदयू प्रवक्ता नीरज कुमार ने तंज कसते हुए कहा कि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनाव नहीं लड़ सकते, नेता विरोधी दल 420 के आरोपी है। उन्होंने कहा कि मीटिंग में स्वयं का गुणगान के अलावा कुछ नहीं दिखा। दरअसल जदयू प्रवक्ता ने लालू यादव को लेकर कहा कि वो चुनाव नहीं लड़ सकते, जबकि तेजस्वी यादव को चार सौ बीस के आरोपी बताया है। क्लीन स्वीप पर टीम इंडिया की नजर। आज वेस्टइंडीज के खिलाफ औपचारिकता के तीसरे वनडे इंटरनेशनल मैच में भारत की नजर क्लीन स्वीप पर होगी, जबकि शिखर धवन की वापसी को बल्लेबाजी को और मजबूती मिल सकती है। पिछले दो मैच में भारत ने आसान जीत दर्ज की। सलामी बल्लेबाज धवन समेत चार खिलाड़ी वनडे सीरीज शुरू होने से पहले कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। अब धवन के लौटने के बाद विनिंग टीम कॉम्बिनेशन में बदलाव किया जा सकता है।
आधार कार्ड में गलत हो गई है डेट ऑफ बर्थ तो घर बैठे करें चेंज। जैसा कि हम सब जानते हैं कि आधार कार्ड में नाम, पिता का नाम, लिंग, जन्म का वर्ष या जन्म तारीख जैसी जानकारियां कितनी महत्वपूर्ण होती है। यदि किसी कारण से आधार कार्ड में आपकी जन्म तारीख गलत हो गई है और आप आधार केंद्र के चक्कर काटे बिना घर बैठे अपने लैपटॉप या स्मार्टफोन से इसे अपडेट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको UIDAI की वेबसाइट पर जाना होगा या बस S S U P dot U I D A I dot G O V dot I N पर क्लिक करना होगा। नीचे स्क्रोल करें, यहाँ अपडेट आधार सेक्शन में जाकर update demographics data and check status option पर क्लिक करें। इसके बाद अपने आधार कार्ड पर जन्म तारीख को अपडेट करने के लिए अपडेट आधार ऑप्शन पर क्लिक करें। इसके बाद आसानी से आप अपनी जन्म तारीख को दिए गए प्रोसेस को फॉलो करके अपडेट कर सकते हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। मुगल बादशाह जहांगीर ने 1613 में ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कारखाना लगाने की अनुमति दी। भारत में 1955 में पहली बार अखबारों का प्रकाशन शुरू हुआ। भारतीय क्रिकेटर वीनू मांकड़ को उन्नीस सौ उनसठ में अपना आखिरी टेस्ट वेस्टइंडीज के खिलाफ दिल्ली में उन्होंने खेला था। महात्मा गांधी जी के हरिजन वीकली का प्रकाशन 1933 में आज के दिन से शुरू हुआ था। पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का ताशकंद में निधन उन्नीस सौ छियासठ में आज के दिन हुआ था। लेखक, जनसंघ संस्थापक, पत्रकार पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जान उन्नीस सौ अड़सठ में आज ही के दिन ली गई थी। भारतीय महिला अभिनेत्री टीना मुनीम का 11 फरवरी उन्नीस सौ सत्तावन को जन्म आज ही के दिन हुआ था। राजनीतिज्ञ दीनदयाल उपाध्याय का निधन उन्नीस सौ अड़सठ में आज ही के दिन हुआ था। भारतवर्ष के पांचवें राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद का निधन उन्नीस सौ सतहत्तर में आज ही के दिन हुआ था। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 10 फरवरी को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम पैंतालीस हजार सात सौ साठ रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम उनचास हजार नौ सौ रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो बासठ हजार सात सौ रुपए था। इसके साथ ही अगर हम पेट्रोल की बात करें तो पेट्रोल के दाम एक सौ पांच दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर और डीजल के भाव इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर थे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है Saroj sir, Ajay Bharti, R K Rajneesh Yadav, Nisha Bharti, Ramanand, Mukesh Kumar, Indian army lover, Soni Kumari, Yadav ji, Vikas Kumar Das, Akhilesh Kumar, Radheshyam Shah, Raj gaming, Isha Kumari Ross. आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar का सबसे विकसित जिला कौन सा है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।